तो मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस वीडियो में। फ्रेंड्स, नया साल आने वाला है तो आप सभी को न्यू ईयर की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सामने देख पा रहे हैं, मैंने तीन एम्पलीफायर्स रखे हैं। ये टू पॉइंट वन amplifier की बेस्ट रेंज एम्पलीफायर्स है। तो ये तीन एम्पलीफायर जिनके ऑर्डर हैं मैं उनके नाम भी आपको बताऊंगा और साथ ही मैं तीनों एम्पलीफायर ओपन करके आपको प्रॉपर इसके अंदर जितने भी पार्ट्स मैंने यूज़ किए हैं, क्या क्वालिटी आपको मिलने वाली है, मैं सभी आपको बताने वाला हूं और साथ में मैं आपको इसकी टेस्टिंग भी दिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो में बने रहिए लास्ट तक ताकि मैं आपको सारी डिटेल्स बता पाऊं। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ और वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, ये पहला amplifier ये चार सौ पचास वाट का टू पॉइंट वन amplifier है। ये ऑर्डर है सचिन जी का, जो कि मुंबई महाराष्ट्र से हैं। तो ये amplifier चार सौ पचास watt two point one amplifier है। तो मैं आपको डिटेल में बता देता हूं कि इसके अंदर हमने कौन कौन से पार्ट्स यूज किए हैं। फ्रेंड्स, ये थ्री चैनल amplifier है। तो जैसा कि मैं आपको बता दूं कि यहां पर देखिए हमने दो सौ what stereo का बोर्ड लगाया है, जो कि टू चैनल बोर्ड होता है, हंड्रेड प्लस हंड्रेड। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये आपका लेफ्ट राइट चैनल हो गया। और जो सबवूफर हमारा रन करता है उसके लिए हमने टू फिफ्टी वाट का ये मोनो बोर्ड यूज किया है। क्वालिटी आप देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया हैवी क्वालिटी की हीटसिंक लगी हुई है। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया हीटसिंक का यूज़ किया गया है। और कैपेसिटर की वैल्यू मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए, दस हज़ार यू एफ हंड्रेड वोल्ट के कैपेसिटर यहाँ पर हमारे दो सौ पचास वाट मोनो के बोर्ड में लगे हैं। और यहाँ पर भी दस हज़ार यू एफ के कैपेसिटर लगे हैं, ये सिक्सटी थ्री वोल्ट्स के हैं। क्योंकि फ्रेंड्स जो दोनों बोर्ड हैं हमारे अलग अलग सप्लाई पे वर्क करते हैं। जो हमारा स्टीरियो वाला बोर्ड है ये thirty five zero thirty five पे रन करता है और हमारा मोनो बोर्ड जो है ये हमारा forty five zero forty five पे रन करता है। दोनों के लिए अलग अलग सप्लाई निकली हुई है। यहाँ पर हमने देखिए टोरोडाइल ट्रांसफार्मर का यूज़ किया है, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का, फुल कॉपर में बढ़िया ट्रांसफार्मर हमने लगाया इसमें। और आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने थ्री चैनल रिले प्रोटेक्शन का भी यूज़ किया है। थ्री रिले लगी हुई है, तीन चैनल है हमारे, तो तीनों चैनल के लिए हमने अलग अलग रिले का यूज़ किया है। ठीक है फ्रेंड्स, तीस एम्पियर की रिले यहाँ पर लगी हुई है। ये हमारा स्टीरियो के लिए है और ये हमारा सबवूफर के लिए है। फ्रेंड्स, हमने दोनों बोर्ड के लिए जो हमने प्री एम्प यूज़ किया है वो भी अलग अलग है। जैसे कि ये हमारा एल पी एफ बोर्ड है, ये हमारा दो सौ पचास वाट मोनो के लिए ये एल पी एफ बोर्ड हमने यूज़ किया है, डबल आई सी में है, T L zero seventy two double I C का ये एल पी एफ बोर्ड है। और हमने जो प्री एम्प यूज़ किया है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये भी डबल आई सी में है, T L zero seventy two double I C.
ठीक है फ्रेंड्स, ये हमारा स्टीरियो के लिए है, जिसमें हमें बेस, ट्रेबल, मिड तीन फ्रिक्वेंसी मिलती है। ठीक है फ्रेंड्स, बेस, मिड, ट्रेबल और ये वॉल्यूम। ठीक है फ्रेंड्स, और जो सबवूफर के लिए है इसमें हमें दो टोन मिलते हैं, जो कि हमारा एक फ्रिक्वेंसी के लिए हो जाता है जिससे आप बेस एडजस्ट कर सकते हैं, दूसरा हमारा सबवूफर का वॉल्यूम होता है। ठीक है फ्रेंड्स, सबसे बढ़िया बात कि आप इसमें माइक भी चला सकते हैं। हाँ दोस्तों, आप इसमें माइक भी चला सकते हैं। यहाँ पर माइक लिखा हुआ है, तो यहाँ पर आप माइक का इनपुट लगा सकते हैं। और ये जो नीचे आप देख रहे हैं दो माइक के ये इनपुट लगे हुए हैं, ये एक्चुअली माइक के इनपुट नहीं है, ये मिक्सर इनपुट है। तो यहाँ से आप कोई भी मिक्सर से आप इसको कनेक्ट करके ऑपरेट कर सकते हैं। एज it is, जैसे आप ब्लूटूथ से चला रहे हैं या आप ऑक्स सिस्टम से चला रहे हैं, वैसे ही आप मिक्सर से भी इसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने व्यू एल ई डी लाइट दी हुई है जो कि बैक साइड में लगी हुई है। फ्रेंड्स, इस amplifier में जितने भी हमने ये ट्रांजिस्टर यूज़ किए हैं, ये तोशिबा टू एस सी बावन सौ उन्नीस तैंतालीस ट्रांजिस्टर का यूज़ किया गया है। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का amplifier है, टू पॉइंट वन amplifier चार सौ पचास वाट। यहाँ पर देख सकते हैं आप, रेगुलेटेड पावर सप्लाई लगी हुई है, जिसमें बारह वोल्ट, पाँच वोल्ट और अठारह वोल्ट ये सभी आउटपुट निकलते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर डबल फैन लगे हुए हैं जो कि हमारे बोर्ड को कूल करते हैं। दोनों फैन को हमने इस तरह से लगाया है। देखिए ये वाला जो फैन है ये इस हीट सिंक पे हवा देगा, जिससे ये हीट सिंक कूल रहेगी, और ये वाला फैन हमारा इस हीट सिंक को कूल रखेगा। तो दोनों ही बोर्ड प्रॉपर कूल रहेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, वायरिंग वगैरह आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की। देखिए सभी वायर्स वगैरह देखिए सील्डेड है। फ्रेंड्स, ये है इसका बैक लुक। बैक लुक में देखिए फर्स्ट हमें यहाँ मिलता है आर सी ए सॉकेट। आप इसमें किसी भी चीज़ से इनपुट दे सकते हैं, T V set top box, mobile से, ऑक्स लीड से, किसी भी चीज़ से आप यहाँ पे इनपुट लगा के आप अपना amplifier रन कर सकते हैं। ठीक है सर, और अगर आपको मिक्सर से कनेक्ट करना है तो मिक्सर से कनेक्ट करने के लिए फ्रंट पे मैंने जैसा कि बताया आप मिक्सर से वहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए बनाना टर्मिनल्स मिलते हैं, तो ये सबवूफर का आउटपुट है। यहाँ पे आप सबवूफर की वायर लगा सकते हैं जो कि ये बनाना टर्मिनल्स में। फ्रेंड्स, लेफ्ट राइट के लिए भी हमने यहाँ पर बनाना टर्मिनल्स दिए हुए हैं, आप चाहें तो इनमें भी अपने स्पीकर्स जोड़ सकते हैं। यहाँ पर हमने दो फ्यूज़ दिए हुए हैं, दोनों ही दस दस एम्पियर के हैं। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का amplifier है, अगर आप हमसे ये बनवाना चाहते हैं तो बनवा सकते हैं। फ्रेंड्स, सेकंड amplifier है हमारा छह सौ वाट टू पॉइंट वन। ठीक है फ्रेंड्स, हमने स्टीरियो के लिए सेम वही बोर्ड यहाँ पर यूज़ किया है, सौ सौ, जो कि सौ वाट प्लस सौ वाट हमें लेफ्ट राइट का आउटपुट मिलता है इस बोर्ड से। कैपेसिटर हमारे सेम वही है, दस हज़ार U F sixty three volts के। और जो हमने सबवूफर के लिए बोर्ड यूज़ किया है वो यहाँ पर देखिए चार सौ वाट का मोनो बोर्ड यूज़ किया है, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का बोर्ड है। फ्रेंड्स, यहाँ पर भी हमने तीन चैनल के लिए अलग अलग रिले प्रोटेक्शन का यूज़ किया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हमारा जो मोनो बोर्ड है फ्रेंड्स, इसमें पावर सप्लाई इनबिल्ट नहीं होती है, तो इसके लिए हमने अलग से यहाँ पर देखिए दो कैपेसिटर की पावर सप्लाई लगाई है, जिसमें दस हज़ार यू एफ हंड्रेड वोल्ट के दो कैपेसिटर लगे हुए हैं और यहाँ पर पाँच वोल्ट की और बारह वोल्ट अठारह वोल्ट की भी सप्लाई यहाँ पर बनी हुई है। ठीक है फ्रेंड्स, और साथ ही हमने यहाँ पर देखिए सेम वही हमारा लो पास फिल्टर यूज़ किया है, ड्यूल आई सी सेवेंटी टू का लो पास फिल्टर, और प्री एम्प हमने देखिए यहाँ पर यूज़ किया है, सेम वही हमारा प्री एम्प है यहाँ पर यूज़ है। ठीक है फ्रेंड्स, व्यू लाइट सेम हमें यहाँ पे मिल जाती है फ्रंट पर, और ब्लूटूथ कार्ड भी हमें सेम वही मिलता है। इसमें भी आप सेम एक माइक चला सकते हैं यहाँ पर इनपुट करके, और माइक वन माइक टू जैसा कि मैंने पहले amplifier में बताया ये मिक्सर के इनपुट के लिए है। ठीक है फ्रेंड्स, और इसमें हमें जो टोन मिलते हैं लेफ्ट राइट के लिए, ये है बेस, मिड एंड ट्रबल और वॉल्यूम। ठीक है फ्रेंड्स, और सबवूफर के लिए यहाँ पर हमें फ्रिक्वेंसी का वॉल्यूम मिलता है और ये हमारा सबवूफर का वॉल्यूम होता है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का amplifier है ये। ये छह सौ वाट का है। इसमें ट्रांसफार्मर भी देख रहे हैं, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का फुल कॉपर में लगा हुआ ट्रांसफार्मर है। इसमें भी सेम आपको वैसे ही बनाना टर्मिनल्स मिलते हैं जैसा कि चार सौ पचास वाट में है, और लेफ्ट राइट के कनेक्शन के लिए भी बनाना टर्मिनल्स लगे हुए हैं। ठीक है फ्रेंड फ्रेंड्स ये छह सौ watt two point one amplifier मैंने रघु जी के लिए तैयार किया है, जो कि बेलगाम कर्नाटका के हैं। ठीक है, तो रघु जी वीडियो देखेंगे तो वो समझ जाएंगे, क्योंकि उनको और मैं टेस्टिंग की प्रॉपर वीडियो भेज चुका हूँ। फ्रेंड्स ये two point one amplifier three channel छह सौ वाट, इसमें भी हमने सभी ट्रांजिस्टर टू एस सी बावन सौ तोशिबा के यूज़ किए हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आप क्वालिटी देख सकते हैं amplifier में, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी आपको मिलेगी। इसकी ऑडियो क्वालिटी बहुत ही औसम है। और यहाँ पे आप जैसा देख सकते हैं पावर सप्लाई में यहाँ पर हमने पैंतीस एम्पियर का ब्रिज यहाँ पर दिया हुआ है और तीस तीस एम्पियर की रिले प्रोटेक्शन दिया हुआ है तीनों चैनल के लिए। तो कोई भी प्रॉब्लम आती है तो रिले आपकी ऑफ होती है। ठीक है फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स थर्ड amplifier आपके सामने है जो कि ये एक हज़ार वाट का टू पॉइंट वन amplifier है। फ्रेंड्स ये amplifier मैंने इंदर जी के लिए तैयार किया है जो कि पंजाब के रहने वाले हैं। तो इंदर जी आपकी स्पेशली रिक्वायरमेंट पे मैं आपके amplifier की वीडियो डाल रहा हूँ। ठीक है सर, तो वीडियो देखिएगा, और मैंने वीडियो तो ऑलरेडी आपको भेजी हुई है, बट आप देख लीजिएगा पूरी डिटेल वीडियो मैं आपको पूरी टेस्टिंग के साथ में इसमें दिखाऊंगा आपको। ठीक है सर, तो जैसा कि आप सामने देख पा रहे हैं, यहाँ पर देखिए ये सबवूफर का वॉल्यूम है और ये सबवूफर का फ्रीक्वेंसी है। ठीक है सर, तो ये आपका सबवूफर के लिए हो गया, और bass, mid and treble and volume, ये चार टोन आते हैं आपके जो लेफ्ट राइट स्पीकर है उनके लिए। इंटरनल में मैं आपको दिखा देता हूँ मैंने इसमें क्या क्या यूज़ किया है। फर्स्ट देखिए हमारा चार सौ वाट का स्टीरियो बोर्ड है, दो सौ प्लस दो सौ हमारा लेफ्ट राइट चैनल। ठीक है फ्रेंड, देखिए लिखा हुआ है चार सौ वाट स्टीरियो, और इसके लिए हमने यहाँ पर ड्यूल चैनल रिले प्रोटेक्शन का यूज़ किया है। तीस तीस एम्पियर की रिले लगी हुई है। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें फिल्टर कैपेसिटर इनबिल्ड है, यहाँ पर देख सकते हैं ten thousand E F hundred volt के दो कैपेसिटर लगे हुए हैं।
साथ ही ये जो फ्रेंड्स ये हमारा बोर्ड जो ऑपरेट हो रहा है वो है फिफ्टी ज़ीरो फिफ्टी से ऑपरेट हो रहा है। आप देख सकते हैं, ये देखिए ये आउटपुट निकली हुई है और ये बोर्ड के अंदर लगी हुई है। फिफ्टी ज़ीरो फिफ्टी की ग्यारह बारह एम्पेयर की ये आउटपुट है जो कि इस बोर्ड में लगी हुई है, चार सौ वाट का हमारा स्टीरियो बोर्ड। ठीक है फ्रेंड्स, सेकंड हमारा जो सबवूफर का बोर्ड है वो छह सौ वाट का मोनो बोर्ड है। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये देखिए छः पेयर ट्रांजिस्टर बावन सौ उन्नीस तैंतालीस लगे हुए हैं। ये छह सौ वाट मोनो बोर्ड है। इसमें देखिए हमने साइड में यहाँ पर हीटसिंक पे डायरेक्ट एक फ़ैन दिया हुआ है जिससे प्रॉपर कूलिंग इस हीटसिंक की बनी रहे, और डबल फ़ैन तो लगे ही हुए हैं। और फ्रेंड्स इस बोर्ड में देखिए रिले प्रोटेक्शन इनबिल्ट है। यहाँ पर देखिए रिले लगी हुई है और यहाँ पर दो लाइटें लगी हुई हैं। हाँ, ये ब्लू है और ये रेड है। ठीक है फ्रेंड्स, और इसके लिए हमने जो पावर सप्लाई यूज़ की है, देखिए ये फोर कैपेसिटर की पावर सप्लाई है। इसमें भी फिल्टर कैपेसिटर देखिए लगे हुए हैं, ten thousand U F hundred volt same capacitor है जो दो उसमें लगे हुए हैं, चार यहाँ पर लगे हुए हैं। यहाँ पर पचास एम्पेयर का ब्रिज लगा हुआ है। इस बोर्ड के लिए हमने जो ट्रांसफार्मर की आउटपुट ली है वो है देखिए fifty five zero fifty five, ये चौदह एम्पेयर की आउटपुट है जो कि बहुत ही बढ़िया इसमें हमें आउटपुट मिलेगा सबवूफर के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, और जो हमने L P F board use किया है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए नीचे साइड में यहाँ पर डबल आई सी का एल पी एफ बोर्ड लगा हुआ है जो कि छह सौ वाट मोनो के लिए है। और जो हमने प्रीएम बोर्ड यूज़ किया है, देखिए डबल आई सी सेवेंटी टू का प्रीएम बोर्ड हमने यहाँ पर यूज़ किया है। ये हमारा चार सौ वाट स्टीरियो लेफ्ट राइट के लिए है। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स फ्रंट पर हमने जो यहाँ पर ब्लूटूथ कार्ड दिया है, इसमें देखिए यहाँ पर माइक है, आप माइक चला सकते हैं। और माइक वन माइक टू जहाँ लिखा हुआ है यहाँ पे आप मिक्सर इनपुट दे सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और यहाँ पर जहाँ लिखा हुआ है B T U S B aux line, ये आपका सेलेक्टर है। B T U S B पे करेंगे तो आपका ब्लूटूथ कार्ड ऑन हो जाएगा। ऑक्स पे करेंगे तो आपका बैक साइड में आर सी इनपुट में जो भी कनेक्शन है आपका वो इसमें amplifier में चलेगा। लाइन पे यानी कि मिक्सर पे आप देंगे, यहाँ पर जो देंगे इनपुट तो वो लाइन प्रेस करेंगे तो वो आपका वर्क करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हो गया आपका amplifier का ओवरऑल लुक। अभी इसकी मैं आपको प्रॉपर टेस्टिंग दिखा देता हूँ, बैक साइड से भी एक बार दिखा देता हूँ, आप देख लीजिए। देखिए बैक साइड में और यहाँ पर आर सी ए इनपुट है, ये बनाना टर्मिनल्स में सबवूफर, यहाँ पर लेफ्ट राइट, ठीक है फ्रेंड्स, और यहाँ पर पंद्रह पंद्रह एम्पेयर के दो फ्यूज लगे हुए हैं और ये नॉर्मल कनेक्टर्स भी हैं, इनमें भी आप लगा सकते हैं। तो ये इसका बैक लुक हो गया। अभी चलते हैं इसकी टेस्टिंग की तरफ और इसकी टेस्टिंग मैं आपको सुनाता हूँ। फ्रेंड्स मैंने सेट ऑन कर लिया है, अभी आप देख सकते हैं मैंने सभी वायर्स वगैरह कनेक्ट कर लिए हैं। और मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि इस पर मैंने लेफ्ट राइट पे जो लोड डाला है वो जस्ट डबल डाला है। तो देखिए दोनों साइड पे जो दो दो स्पीकर हैं हमारे, ये मैंने लेफ्ट राइट पे ऊपर वाले डाले हैं। और सबवूफर के लिए देखिए जो नीचे के दो सबवूफर हैं, सबवूफर मैंने छह सौ वाट आर एम एस ही डाला है। आप इस पर <coughs> आठ सौ वाट तक का सबवूफर चला सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी देखिए म्यूजिक प्ले है, देखिए सबवूफर का वॉल्यूम खुला हुआ है। पहले मैं सबवूफर टेस्ट कराता हूँ आपको।
म्यूजिक बहुत ही लाइट लाइट खोला है मैंने।
I think the girls with their nails done.
देखिए मैंने कितना वॉल्यूम खोला है, आप देख सकते हैं।
Girls with their nails done.
ये जो आपको वोकल सुनाई दे रही है, मैंने ये वॉल्यूम थोड़ा सा खोला, इसको बंद कर दूंगा तो वो भी नहीं आएगी। देखिए अभी सिर्फ बेस है। ठीक है फ्रेंड्स, अभी देखिए मैं म्यूजिक के साथ आपको चला के दिखाता हूँ तो आपको ज़्यादा बेटर क्वालिटी समझ में आएगी।
फ्रेंड्स, आप सभी को मैं इस amplifier की टेस्टिंग सुनाता हूं। फ्रेंड्स, amplifier ऑन है, जैसा कि आप सामने देख रहे हैं। यहाँ पर ब्लू लाइट जल रही है और ब्लूटूथ में बी टी लिखा हुआ है। मैंने इसको अपने सेकंड फ़ोन से कनेक्ट कर लिया है। ठीक है फ्रेंड्स, सेट में आपको फ़ैन की आवाज़ सुनाई दे रही होगी। देखिए दोनों फ़ैन चल रहे हैं। तो मैं अभी इसमें पहले आपको लेफ़्ट राइट स्पीकर चेक कराऊंगा, उसमें हमें क्या क्वालिटी मिलती है। इसके बाद मैं आपको सबवूफर टेस्ट कराऊंगा, फिर दोनों चैनल में आपको साथ में चला के दिखाऊंगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं प्ले करता हूं म्यूजिक।
फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि मैंने इस पे ओवरलोड डाला हुआ है। जैसा कि आप सामने देख रहे हैं, ये दो स्पीकर मिला के तीन सौ वाट होता है। ज़्यादा ही होगा क्योंकि ये एक सौ पैंसठ एम एम मैग्नेट में है, ज़्यादा ही होगा, मगर मैं इसको तीन सौ वाट लेके चल रहा हूँ। और ये तीन सौ वाट ये दो स्पीकर होते हैं, तो टोटल छह सौ वाट में आपको हंड्रेड प्लस हंड्रेड पे चला के दिखा रहा हूँ, जो कि लेफ्ट राइट है। बेस फुल है, देखिए बेस फुल है। फ्रेंड्स, अभी मैं सबवूफर का वॉल्यूम बढ़ाता हूँ। देखिए अभी मैंने सबवूफर का बेस बिल्कुल भी नहीं बढ़ाया, मैंने सिर्फ वॉल्यूम बढ़ाया। अभी मैं देखिए बेस बढ़ाता हूँ सबवूफर का। फ्रेंड्स, मैंने सबवूफर का वॉल्यूम कम कर लिया, अभी मैं दोनों चीज़ें साथ में चलाऊंगा। देखिए
तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें मैंने तीन एम्पलीफायर्स के बारे में आपको बताया। तीनों एम्पलीफायर्स टू पॉइंट वन है, तीनों एम्पलीफायर बेस्ट है, परफॉर्मेंस वाइज तीनों बेस्ट हैं, बस वोल्टेज का डिफरेंस है। तो आप अपने वोल्टेज के अकॉर्डिंग कोई भी एम्पलीफायर मुझसे बनवा सकते हैं। दोस्तों वीडियो आप सभी को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पे फर्स्ट टाइम वीडियो वॉच कर रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए। फ्रेंड्स मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में बारह सौ वाट के तीन डिफरेंट टाइप के एम्पलीफायर्स की वीडियो लाने वाला हूँ, जो कि बहुत ही बढ़िया होने वाली है। बारह सौ वाट के एम्पलीफायर होंगे, तीन अलग अलग टाइप के एम्पलीफायर्स होंगे, तीनों के बारे में आपको डिटेल्स के बारे में बताऊंगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care दोस्तों।